बिसम्ले रह्मार्वार्वार्वीम, स्लाम अलेकूं जी आज इंडियो का मकसद में उन लोगों के लिए जो एकॉमर्स को जोईन करना चाहरे हैं या वो इसके बारे में चाहरे हैं यह क्या है इस तनके से खाना तो वह आना जाते हैं क्याने ओंट इंडिकात, वह में एन लोगों के यह खते हैं होंगा ताकि उन लोगों को शूर से इन चीजों के बारे में समय आ सकें तो इकमर्स यारी ओनलाइन बाइन और सेलिंग एकमर्स के लाद यह जैसे कि आपको पता है कि कमर्स उनका मतलब खरीद फारॉख कर यह कोई चीज कोई प्रोड़्ट्स सेल करते हैं कोई ब्रैंड से डिस्ट्रिट्टर से या उसीर से लेकर अपनी दुपान पर रगते हैं और सेलिकर यह और इकमर्स के लादा उनलाइन चेज़ करते हैं तो यह e-commerce करता है इसके लिए जरूरी नहीं है कि अगर आपने जो चीज़ आप ऑनलाइन परचेस करो और फिर उसको ऑनलाइन बेचो नहीं हमने इसको अगर इसी तरह भी परचेस किया फिजिकर जाकर परचेस किया लेकिन आप अगर इसको मोडेल्स है जिसमें बन्यारी करिंदो inne defa जिसमें एक हो आधा बीन ली यानि हम ऐसे अम सब्सक्रां एय मुज्व 2 बिसनस है ला एदिफेट री सिप अक और तीसरा है सी टू और और के अब सब्सक्राइब हो एं तिन विजिनिस मॉडल्स को समझना जरूरी है क्यूंकि अगर आप इसको समझ जाएंगे तो ये आगे आपको काम आएंगे आपको इनकी समझ आ जा जाएगी कि हम इस पे कैसे काम रहते हैं या इन पे कैसे काम किया जाता है तो सबस्थे पहले हम बात कर लेते हैं जो बी-टो-बी बिसनस मोडल है उसके बारे में बी-टो-बी बिसनस मोडल में जो दोनों पार्टी होती है यानि हरीदने वाला और बेचने वाला वो दोनों के दोनों बिसनस कर रहे होते हैं यानि जो बेचने वाला होता है वो बीचने वाला होता है तो इसको आगे बेज़ता है यानि अपनी सिनमाल के लिए नहीं रखता है वो इसको आगे बेज़ता है और दूसरे कस्टमर को तो इस मॉडल को हम B2B केते हैं इसकी बेतरी निसाल आप Alibaba.com है पर हम जोती है पर्चेस करते हैं तो वहां पर शोती। बाइबते हैं सैलर्स हैं, मैनिफेक्टर्स हैं तो वो सारे बिजनसमेन हैं वो खुद बिजनस कर रए और उन alcohol system हैं पर अर दूसरे मुडल को हम कहेंगे B2B जिसमें हम बेजनस एक बिजनस इसके तुसरे बिजनिस के साथ काम करता है वो तुसरे बिजनिस से प्रोडिक्ट खरीद कर आगे पिर तीसरे कस्टमर्स को सेल करते हैं तो इस मौडल को हम कहेंगे बी-टू-बी इसके बाद आजाता है जी बी-टू-सी इसमें आपको बी-टू-बी इसमें बी-टू-बी इसमें आपको किस्टमर करते हैं जैसे मैं हो मैंने बिजनिस टू-बिजनिस से एक चीज बाएगी इसमें प्रॉडनिट भाईगी जिसके मैंने 1000 पीस फरी दे वो में ले आया मैंने भी बिजनिस की नियेदसे खरीदे और जिसने मेंको सेल किये वो भी बिजनस ही कर रहा था मैंने 1000 पीस खरीद लिए, अब मैं उसको आगे बेज़ुंगा आगे बेजने का मतलब है कि मैं उसको कस्टमर को बेजूँगा यानि मैं बिजनस करना हूँ लेकिन जो खरीदने वाला है वो बिजनस नहीं करना हूँ वो एजर कस्टमर मुसके पर्चेस करेगा तो यह होगया B2C का मोडल अभी बी 2C के मोडल में मैं आपको खर मिसाल दूँ तो अमेजान होगया या पाकसितान में जिसी दराज है तो यह B2C की मिसाल दूँगा अभी दराज पर देखें आप के हम अगर कोई कस्टमर अगर उनसे कोई प्रोड़क्ट खरीद रहा होता है तो वो अपने स्वाल के लिए खरीद रहा होता है। वो इस तरह नहीं करता है कि मैं उसे प्रोड़क्त खरीद हूँ, मैं उसके आगी बेचूंगा नहीं। दराज बिजनस करवा है, लेकिन उसके जो कस्टमर हैं, उसके कस्टमर हैं। इसलिए ये B2C मॉडल कहलाता है। इस इस B2C मॉडल में जो दोनों पार्टीज होती हैं, वो दोनों बिजनस नहीं कर रहे हूँ। यानि ये जो भी सामान खरीदेते हैं, जैसे भी मैंने जैसे प्रोड़क्त बाइगी अपने घर के इस्तमाल के लिए, जैसे मैंने मॉंबाइल बाइग किया। और मैंने उसको प्रोड़क्त बाइगी तो जब मैं उसको बेच होंगा, तो मैं खुझ एक कस्टमर हो कि वो प्रोड़क्त बाइगी थी। अब मैं इसको बेचना चाहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा उस प्रोड़क्त को किसी दूसरे कस्टमर पे सेल करूँगा। यानि कस्टमर होकर मैं पाकिस्तान और्लेक्स है जिसमें लोग अपनी मुख्तरिफ आफर्स लगाते हैं जो की इसमाश चीज़ों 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 से काड़ियों हो गई, मॉबायल हो गए, हर किसम की चीज़ें वो सेल कर रहे होते हैं तो यह इसकी एक अच्छी मिसाल है, यहीं सी टू सी की, तो यह तीन मॉडल थे, यही कॉमस के, मैंने का यह मैं आपके साथ इसके बारे में आपके साथ डिसकस करो, मैं इसके साथ आगे भी मज़ीद वीडियो बनाता रहूँगा, इसी तरह की ताकि आप लोगों को इस चीज एक सीरीज की तरह यह चलता रहा है, तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिजर को, ताकि मैंने मज़ीद आपके आने वाड़ी वीडियो आप रह पहुंच सके, तेंक्यू, अलाहफीज, अलाहफीज,